Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग biochemistry में चैप्टर नंबर एट metabolism जो हमारा चल रहा था, जिसमें हम लोगों ने कार्बोहाइड्रेट के metabolism को स्टार्ट किया था, है ना। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने ग्लाइकोलिसिस और ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल को समझ लिया था। अब उसी को आगे बढ़ाते हुए हम लोग नेक्स्ट जो है अपना electrontransportchain, ठीक है ना। तो metabolism of carbohydrate हेडिंग हमारी वही रहेगी। यहां पर हम लोग हमारे सिलेबस में एक हेडिंग दे रखी है biologicaloxidation, जो कि प्रोटीन और फैट के लाभ दे रखी है, क्योंकि एक्चुअली ये कॉमन होती है, ठीक है ना। तो हम इसको यही कवर कर लेंगे और जब प्रोटीन और फैट पढ़ेंगे तो उसमें ये कॉमन रहने वाली है। तो अब यहां पर तुमको थोड़ा सा मैं रिवाइज करवा दूंगा, ठीक है, कि अगर मान लो ये लेक्चर तुमने गैप में देख रहे हो तो स्टेप थर्ड लिखा हुआ है। तो स्टेप वन और टू क्या थे? स्टेप वन और टू क्या थे बताओ फटाफट। चलो, तो सबसे पहले क्या हुआ था हम लोगों को अच्छे से पता है, फिर से उसको मैं लिख देता हूं। कार्बोहाइड्रेट रिवाइज हो जाएगा थोड़ा सा। ये टूटता है किसमें? ग्लूकोज में। ग्लूकोज किसमें टूटता है? पायरुविक एसिड में, ठीक है ना। पायरुविक एसिड कहां एंटर, किसमें कन्वर्ट होता है? एसिटाइल कोएंजाइम ए में, और ये एंटर कर जाता है किसमें? ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल में। पूरी साइकिल होती है, ठीक है। और ये हमको क्या देता क्या है? N A D H two या F A D H two. तो स्टेप वन की अगर मैं बात करूं तो स्टेप वन में ग्लूकोज से पायरुविक एसिड, यहां पे हम लोगों ने क्या पढ़ा था? ग्लाइकोलाइसिस पढ़ा था, ये हमारा स्टेप वन था। फिर पायरुविक एसिड एसिटाइल कोएंजाइम में ये जो एक्चुअली एसिटाइल कोएंजाइम ये था, इसको कन्वर्ट करने के लिए यहां पर क्या था मेरे पास? टीसीए साइकिल थी, स्टेप टू। और मैंने बताया था इसको कि ये एसिटाइल कोएंजाइम में फैट एंड प्रोटीन भी यहां पर एंट्री मारते हैं, है ना। तो टीसीए साइकिल और biologicaloxidation. अब जो ये एन ए डी एच टू और एफ ए डी एच टू है, ये एटीपी डायरेक्ट अल्टीमेटली ये पैदा क्या करेंगे हमको, क्या पैदा करके देंगे? एटीपी। तो एटीपी पैदा करने के लिए इनको घुसना होगा electrontransportchain में। किसमें घुसना होगा? electrontransportchain में। तो यही आ गया अपना स्टेप थर्ड, biologicaloxidation. अब देखो कुछ समस्याएं हैं। क्या समस्याएं हैं? तो पहली समस्या क्या है, यहां पे हमने एक हेडिंग, हेडिंग को थोड़े छुपा दें तो देखो यहां पर एक बात बोल रहा है, पहले इसको पढ़ते हैं। The shuttle system is required because the mitochondrial inner membrane is impermeable to N A D H and F A D H. अब क्या है कि एनर्जी पैदा करने के लिए इनको माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन को क्रॉस करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा? क्रॉस करना पड़ेगा। तो ये क्या है, इंपरमिएबल होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन में, तो इसीलिए एक शटल सिस्टम होता है। क्या होता है? एक शटल सिस्टम। इस शटल सिस्टम की हेल्प से हम एफएडीएच और एनएडीएच को अंदर क्या कराते हैं, मतलब एक तरह से बैरियर को क्रॉस करवाते हैं। तो शटल सिस्टम क्या है समझते हैं। दो तरह के शटल सिस्टम होते हैं, एक होते हैं malate aspartate shuttle, sometime simply the, इसको हम मैलेट शटल बोल देते हैं। Is a biochemical system for translocating electrons produced during glycolysis across the semi permeable inner membrane. ठीक है ना, हमको जो क्रॉस कराना है, एक बायोकेमिकल सिस्टम है जहां पे हम इलेक्ट्रॉन्स को जो प्रोड्यूस हुए हैं ग्लाइकोलिसिस में, उसको हम लोग मेम्ब्रेन के अक्रॉस, माइटोकॉन्ड्रिया के मेम्ब्रेन के अक्रॉस क्रॉस कराना चाहते हैं। किसके लिए? Oxidative phosphorylation, ये भी अपने सिलेबस की हेडिंग है, इन यूकार्योट्स। यूकार्योट समझ गए ना, ऑल लिविंग थिंग्स, यानी कि बैक्टीरिया को छोड़ के, क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया पाया नहीं जाता है। ठीक है, the other shuttle is less ambient, इतना कॉमन नहीं है, result in the reduction of FADH2 inside the mitochondria. ठीक है ना, इफ दिस शटल प्रीडोमिनेट, अगर FADH2 वाला प्रीडोमिनेट बहुत ज्यादा होता है, the electron from NAD2H transferred to FADH inside the mitochondria. अब देखो समझ लो है क्या, तो सिंपल सी बात है, एक है मैलेट एस्पार्टेट शटल जो कि एनएडीएच के लिए होता है, और एक है सिंपली क्या है अदर शटल जिसको कि हम लोग FADH2 के लिए यूज कराते हैं। तो बात को समझते हैं यहाँ पर, ये है हमारा मैलेट एस्पार्टेट शटल। अब देखो होता क्या है, साइटोसॉल यानी कि साइटोसॉल है ना, साइटोसॉल मतलब जो अपना पास क्या है, साइटोप्लाज्म जिसे हम कहते हैं। यहां पर जो ये एनएडीएच होता है ये अपने अंदर से क्या करेगा, ये एच रिलीज कर दिए, इलेक्ट्रॉन इसने किसको दे दिए, ऑक्सैलोएसिटेट को दिए दिए, ये किसमें कन्वर्ट हो गया, मैलेट में। जो ये मैलेट फॉर्म है, ठीक है, अच्छा ये जो शटल है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब इसको समझ लो केवल, क्योंकि यहां से क्वेश्चन वन मार्क्स आ सकता है। मेन जो है हमारे पास electrontransportchain इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, इसको समझो कि हो क्या रहा है। मैलेट क्या क्या आउटर मेम्ब्रेन जो माइटो माइटोकॉन्ड्रिया का उम्मीद कर रहा हूं स्ट्रक्चर दिमाग में होगा, ये आउटर, अरे ये आउटर हो गया और ये बीच में इस तरह से अंदर वाला होता था, याद है? तो एक आउटर एक इनर मेम्ब्रेन, दो मेम्ब्रेन होती थी, ठीक है, याद नहीं तो फटाफट रिवाइज कर लो इसको, अब मैं उसको यहां बताऊंगा नहीं। एक है इनर मेम्ब्रेन, ये मैलेट दोनों को क्रॉस करता हुआ यहां चला जाता है, मैट्रिक्स अंदर आ गया, और ये वापस से क्या करता है, इलेक्ट्रॉन दे देगा NAD plus को, और ये NAD plus किसमें कन्वर्ट हो जाता है, NAD2H में, और ये वापस से ऑक्सैलोएसिटेट बन जाता है, ठीक है, और ऑक्सैलोएसिटेट कन्वर्ट हो जाता है किसमें, एस्पार्टेट में, ये वापस से बाहर आता है, एस्पार्टेट फिर कन्वर्ट हो जाता है ऑक्सैलोएसिटेट में। तो ये साइकिल इस तरह चलती रहती है। साइटोसोल से जितना भी NAD2H है इस तरीके से वो दूसरे के रूप में अंदर जाता है, और अंदर वाला जो NAD plus है वो NAD2H में कन्वर्ट हो जाता है। तो हमने क्या कहा, NAD2H अंदर ट्रांसफर हो गया।
एक्चुअली यही NAD2H नहीं जाता है, उसके अंदर की मेन जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको लेकर के वो अंदर चला जाता है। बात समझ में आई? ओके, आगे आते हैं। अब दूसरा है हमारे पास ग्लिसरॉल फॉस्फेट शटल। यहां पर क्या है, अब यहां पर क्या है समझते हैं इसको। क्या हुआ है, NAD2H, ठीक है ना, साइटोसोल, ये अगेन DHAP, ये बन गया ग्लिसरॉल फॉस्फेट, ये दूसरा है। यहाँ पे DHAP convert होता है ग्लिसरॉल फॉस्फेट में, ये अंदर जाता है। ये अंदर वाली मेम्ब्रेन में ना जाकर के जो इस मेम्ब्रेन में मौजूद है FAD, उसको FADH2H में कन्वर्ट कर देता है और ये वापस DHAP बन के बाहर आ जाता है और ये हो जाता है ग्लिसरॉल फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेस की मौजूदगी में ये होता है। फिर ये आगे हमारा इस्तेमाल होगा, कैसे इस्तेमाल होगा FADH2, उसको हम लोग देखेंगे। Inner membrane electron transport chain इसी मेम्ब्रेन में होती है, ठीक है ना, इसी मेम्ब्रेन में क्या होती है, electrontransportchain होती है। तो इस तरीके से हमको शटल सिस्टम की जरूरत पड़ती है। एक तरह से समझ लो शटल सिस्टम एक सिस्टम है जिसके थ्रू जो हमारा ग्लाइकोलिसिस में और, अ, टीसीए साइकिल में, क्रेब्स साइकिल में जो हमारा NAD2H पैदा हुआ थे उनको हम लोगों ने माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर पहुंचा दिया। ठीक है, बात समझ में आ गई? ठीक है, आगे आते हैं। अब देखो यहां पर थोड़ा सा एक डायग्राम बनाया हुआ है मैंने समझाने के लिए, बहुत कायदे से देखना इसको, फिलहाल इतना देखो। देखो पहला क्या है, ग्लाइकोलिसिस कहां हो रही है, साइटोप्लाज्म में। यहां पर हमारा क्या निकला था, NAD2H, ठीक है, ये या तो इसके थ्रू या इसके थ्रू कहां पहुंच जाएगा, दिस, ये है मेरे पास माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन, ठीक है ना, क्या है ये, माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन, ठीक है। तो ये मैलेट एस्पार्टेट शटल या ग्लिसरॉल शटल के थ्रू इस मेम्ब्रेन में पहुंच गया। अब पायरुविक एसिड एसिटाइल कोएंजाइम में होता हुआ कहां आ गया, क्रेब्स साइकिल में। क्रेब्स साइकिल कहां हो रही है, मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर की तरफ मैट्रिक्स में हो रही है, ठीक है ना। तो ये एसिटाइल कोएंजाइम में आया और हमको मैंने बताया था किस किस पॉइंट पे एनर्जी निकली थी, ठीक है, इसके बाद निकली थी, यहां निकली थी, यहां निकली थी, फिर यहां से भी निकली थी, जहां जहां से एनर्जी निकली यानी कि NAD2H निकला था, वो किस तरीके से क्या FADH2 यहां जाएगा और NADH2 यहां जाएगा, किसके थ्रू जाएगा, मैलेट एस्पार्टेट शटल। अच्छा नहीं, ये तो बाहर है तो यहां तो, तो अंदर ही चला जाएगा डायरेक्ट। जो बाहर वाला है वो कैसे जाएगा, मैलेट एस्पार्टेट शटल के थ्रू जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से ये मैंने कॉम्बिनेशन बनाया है ग्लाइकोलिसिस का, दिखाया है, ये क्रेब्स साइकिल है और ये गया कहां है, this is the membrane of mitochondria. अब माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन में क्या साइकिल चल रही है उसको हम डिटेल में समझते हैं अभी। ये अब तुम्हारे दिमाग में एकदम क्लियर कट बात होगी कि ये तीनों प्रोसेस आपस में जुड़ी हुई हैं, ठीक है ना। बात समझ, यहीं पे प्रोटीन और फैट भी जुड़े थे, याद होगा क्रेब्स साइकिल में, तो ये आगे की साइकिल हमारी कॉमन हो जाती है। क्लियर है? अब यहां पे हम बात कर लेते हैं कुछ चीजों की। एक टर्म आएगा Terminal oxidation. Terminal oxidation क्या होता है? इट इज द कॉम्बिनेशन. इसमें होता क्या है टर्मिनल oxidation में, मैं बताऊं एक्चुअली, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया electrontransportchain समझेंगे। उसमें आखिरी में combination of oxygen with electron, last में क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन होता है ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कर जाता है एंड प्रोटॉन यानी कि O2 प्लस H प्लस से कंबाइन करके ना ये क्या बना लेता है, H2O बनाता है। To form reduced coenzyme it produce water called metabolic water, ठीक है ना। यानी कि combination of oxygen with electron and proton released from, जो प्रोटॉन जो रिलीज होते हैं रिड्यूस्ड कोएंजाइम से, ठीक है, मिल जाएंगे, कंबाइंड हो जाते हैं और क्या बनाते हैं, मेटाबॉलिक वाटर। तो थोड़ी सी मैं इसकी झलक दिखा दूं, फिर आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे ही। टर्मिनल oxidation को टॉपिक यहां ना देकर के मेरे को आगे देना चाहिए था। खैर ये देखो electrontransportchain समझेंगे, डरना नहीं अभी, ठीक है ना। ये देखो लास्ट में क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन आकर के ये ऑक्सीजन और H प्लस के साथ मिलकर क्या दे रहा है, वाटर H2O दे रहा है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, टर्मिनल oxidation कहते हैं, टर्मिनल oxidation, ठीक है ना। अभी समझेंगे डिटेल में, बहुत आसान है, बिल्कुल कलरफुल भी है, मजेदार आएगा, समझ में आएगा। अब समझते हैं कुछ चीजें electrontransportchain के अंदर जो इस्तेमाल होने वाली है। तो कह रहा है ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम कह लो, पूरा सिस्टम की बात कर रहे हैं हम लोग, उसके अंदर कुछ बातें हमको समझनी है। The metabolic pathway through which the electron passes from one carrier to another is called electron transport system. तो कह रहा है एक ऐसा सिस्टम जहां पर एक कैरियर से होता हुआ दूसरे कैरियर के पास इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है, उसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। पूरा देखेंगे अभी हम लोग किस तरह से हो रहा है, इलेक्ट्रॉन किस तरह ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं। It is the present in the, it is present in the inner mitochondrial membrane. Mark करेंगे, वन मार्क्स क्वेश्चन है ये। In eukaryotes and inner side of plasma membrane in prokaryotes. तो हमको यूकार्योट्स का ध्यान रखना है, यूकार्योट्स में माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है और प्रोकार्योट्स में प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर की तरफ होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, क्योंकि प्रोकार्योट्स में माइटोकॉन्ड्रिया होता ही नहीं है। आगे आते हैं, the electron carriers are arrange along increasing redox और पॉजिटिव पोटेंशियल और इंक्रीजिंग एफिनिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये टर्म समझ में आया? केमिस्ट्री में तुम लोगों ने एक चीज पढ़ी होगी, रिडॉक्स पोटेंशियल, है ना, यानी कि ई नॉट, थोड़ा सा याद दिलाता हूं मैं, E naught equal to E cathode में से माइनस ई एनोड, याद आया? कुछ याद आ गया होगा, ठीक है। तो वहां पे हम लोगों ने देखा था जिनका ई की, ई की वैल्यू नेगेटिव होती थी और कुछ लोगों की पॉजिटिव होती थी। तो इलेक्ट्रॉन्स जो थे हमेशा, जो इलेक्ट्रॉन्स जो थे हमेशा वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाते थे, है ना, लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ मूव करते थे, सॉरी हाई पोटेंशियल से, आ, जिनका ई नॉट की वैल्यू जिसकी कम होती थी वहां से वो ज्यादा वाले की तरफ क्या करते थे, मूव करते थे। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? ओके। अब इसी को बोला है रिडॉक्स, इसलिए यहां पर किसका इस्तेमाल हुआ है, रिडॉक्स का इस्तेमाल हुआ है। अब आगे आते हैं क्योंकि उसी सीक्वेंस में यहां पर क्या अरेंजमेंट होता है, तो जिसका हायर होता है वहां पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन जो होता है वो मूव करता रहता है, ठीक है ना। वो सीक्वेंस केमिस्ट्री वाला ही यहाँ पे उसी सीक्वेंस में लगे होते हैं ये लोग। अब इसके अंदर सिस्टम के अंदर क्या क्या होते हैं, फ्लेविन्स होते हैं, F M N, F A D जो बताए थे, F E S, iron sulphur complex होता है, किनॉन्स होते हैं, इसे हम ईबी किनॉन्स भी कहते हैं, ठीक है ना, कैरियर की तरह काम करते हैं। कुछ साइटोक्रोम्स होते हैं, cytochrome B, cytochrome C, cytochrome C one, cytochrome A, cytochrome A three, they contain iron, इनके अंदर आयरन होता है, विच कैन अंडरगो, इन साइटोक्रोम्स के अंदर आयरन होता है। देखो एफ ई टू प्लस एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, एफ ई थ्री प्लस, फिर एक, फिर ये वापस से गेन कर लेगा तो एफ ई टू प्लस हो जाएगा ये। तो इस तरीके से इलेक्ट्रॉन देता है फिर लेता है, देता है फिर लेता है, तो इस तरीके से ये ऑक्सीडाइज और रिड्यूस, ऑक्सीडाइज रिड्यूस होते रहते हैं, ठीक है। Cytochrome A three additionally contain copper, cytochrome A three के अंदर कॉपर मौजूद होता है, which help in transferring electron to oxygen, ये लास्ट में ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन देने में हेल्प करता है। हो सकता है अभी ये बातें अच्छे से समझ में ना आई हो, इसको वापस से पढ़ना जब मैं अभी ये पढ़ा दूं, ये सिस्टम समझा दूंगा तो इसको वापस से ऊपर वाले को पढ़ना। क्लियर है? आगे आते हैं, थोड़ा सा छोटा करने की जरूरत नहीं है, चलो ठीक है। अब देखो बेटा यहां पे अच्छे से समझ लो, इनर मेम्ब्रेन स्पेस, ये मेम्ब्रेन का अंदर आ गया, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन, ये मैट्रिक्स आ गया, यानी कि ये matrix, this is the inside of mitochondria, तो बंद कर देंगे तो माइटोकॉन्ड्रिया का अंदर आ गया, ये इनर मेम्ब्रेन स्पेस है, बाहर में आउटर मेम्ब्रेन होगी। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो देखो यहां पर अब क्या हो रहा है, ठीक है, this is the matrix, inner membrane space और इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन। जो एनएडीएच था, ठीक है, वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एनएडी प्लस में, और यहां से क्या निकलेंगे, दो इलेक्ट्रॉन जो रिलीज करेगा ये, बात समझते जाना, वो दो इलेक्ट्रॉन को कौन कैच कर लेगा, एफएमएन ले लेगा, फ्लेविन। एफएमएन से ट्रांसफर करेगा आयरन सल्फर कॉम्प्लेक्स में, और आयरन सल्फर कॉम्प्लेक्स से होता हुआ ये जाएगा यूबीक्विनोन के पास। यूबीक्विनोन रिड्यूस हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉन जो गेन करता है वो क्या होता है, रिड्यूस हो जाता है, यू क्यू एच टू, ठीक है। देखो this is the complex one, NADH dehydrogenase. बात समझ में आ रही है? ये बेटा याद करना पड़ेगा, रटना पड़ेगा थोड़ा सा, क्योंकि ये पूरा सिस्टम है, ठीक है। पांच नंबर में आएगा सीधा क्वेश्चन जब भी आएगा ये। तो यूबीक्विनोन में आया, यूबीक्विनोन से किसमें कन्वर्ट हुआ, यू क्यू एच टू में कन्वर्ट होगा। अब यू क्यू एच टू क्या कर सकता है, या तो यहां से ये इलेक्ट्रॉन किसके पास जाएंगे, साइटोक्रोम बी के पास जाएंगे, ठीक है, ये साइटोक्रोम थ्री कॉम्प्लेक्स है मेरे पास, या यहां से इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ये एच को इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा और यहां से जो एच है वो यहां आ जाएंगे, इसके जो एच है वो यहां आ गए, ठीक है, मेम्ब्रेन के इस तरफ आ गए, समझते हैं ना, एच जो है वो मेम्ब्रेन के इस तरफ आ गया, और ये क्या इलेक्ट्रॉन साइटोक्रोम बी, साइटोक्रोम बी से एफईएस कॉम्प्लेक्स के पास, ये कॉम्प्लेक्स थर्ड आ गया, टू कहां गया ये बता रहा हूं मैं, एफईएस, एफईएस से साइटोक्रोम सी, ठीक है ना। अब बात को समझना, जो कॉम्प्लेक्स टू था वो भी यहीं पर ही है। कॉम्प्लेक्स टू में क्या होगा, जैसे यहां पर एनएडीएच का कन्वर्जन हुआ था, यहां पर किसका कन्वर्जन होगा, एफएडी का। किसका होगा, एफएडी का। तो सक्सीनेट से फ्यूमरेट में कन्वर्ट हुआ, ठीक है। जब यहां पे कन्वर्ट होगा तो एफएडी ले लेगा, एफएडीए से कहां जाएगा, आयरन सल्फर, आयरन सल्फर से अगेन वही यूबिक्विनॉन, यूबिक्विनॉन से यूक्यूएच2। इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन यहां से यहां, यहां से यहां, फिर इलेक्ट्रॉन यहां से यहां। तो सिस्टम वन और सिस्टम टू, ये था। सिस्टम वन किसके लिए था, एनएडीएच के लिए। सिस्टम टू किसके लिए है, एफएडीएच के लिए है। बात समझ में आ गई? तो दोनों में ही प्रोसेस सेम रहेगी। आखिरकार एफईएस, यहां पे भी क्या इस्तेमाल हुआ है, एफईएस। एफईएस से कहां आएगा, यूक्यू, एफईएस से कहां है, यूक्यू। अच्छा यहां पे दिखाते तो ये बीच वाला सिस्टम छुप जाता, तो एक को सिस्टम वन यहां दिखाया, सिस्टम टू यहां दिखाया। बाद बाकी प्रोसेस सेम है, cytochrome B, FeS, cytochrome C, और फिर साइटोक्रोम सी से कहां जाएगा, सी वन से सी, साइटोक्रोम सी से होता हुआ ये जाएगा कॉपर, ठीक है, कॉपर ए, ठीक है, यहां से जाएगा cytochrome A, cytochrome A three और कॉपर बी। अब कॉपर से ये इलेक्ट्रॉन कहां जाते हैं, जो बताया था टर्मिनल ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन के पास जाएंगे। ये प्रोटॉन जो अंदर मौजूद है, ठीक है ना, प्रोटॉन कहां से आएगा बताता हूं मैं अभी। ये देखो यहां पे जो ये H plus release हुए ये यहां आ गए, यहां पे जो H plus था ये रिलीज हुआ यहां आ गया, यहां से भी जो H plus था यहां पे जो रिलीज, मतलब इलेक्ट्रॉन आगे जाते जाएंगे तो H निकलते जाएंगे, यहां आ जाएंगे। ये जो H plus है ये यहां चले जाते हैं। यही सारा खेल है, आइए बताता हूं मैं। ये H plus जो यहाँ आ गए यही H plus और ऑक्सीजन जो अंदर होती है हमारे पास, ठीक है, ऑक्सीजन तो बाहर से आ रही है, हमारे ब्लड से होती हुई आती है, ये दोनों मिल करके क्या बनाते हैं, वाटर बनाते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर फोर कहते हैं। अब देखो हो क्या रहा है, ये बेटा एंजाइम है, this is the enzyme ATP synthase, है ना, ये एंजाइम है, इसके पास दो पार्टिकल होते हैं, एक F1 और एक F0। ये जो अंदर से H plus आ रहे हैं, इसके अंदर एक रास्ता होता है, ये H plus इसके अंदर से जब मूव होते हुए इस तरफ जाते हैं तो ये बेटा एक मोटर होती है एक तरह की, ये जो है एटीपी सिंथेस, एटीपी सिंथेस, ये एक तरह की मोटर है। जब ये H plus यहां जाते हैं तो ऐसे गोल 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 घूमता है, तो जब ये गोल गोल घूमता है इसकी तीन पट्टियां होती हैं ऐसी, ये एडीपी और एपीआई को लेकर के आपस में जोड़ देता है और एटीपी को रिलीज करता है, ठीक है। फिर ये H plus यहां आ जाते हैं, ये वाटर यहां मिलकर ये प्रोसेस चलती रहेगी, ठीक है ना। तो इसके अंदर चार कॉम्प्लेक्स और पांचवा कॉम्प्लेक्स हम इसको मान सकते हैं एटीपी सिंथेस को। This is the enzyme, ATP synthase is a enzyme जिसके दो पार्ट से बना होता है, F0 और F1 से, ठीक है। तो यहां पर चार सिस्टम है हमारे पास electrontransportchain में, एनएडीएच वाला आ गया, यहां वाला आ गया, किस सिस्टम के अंदर क्या पाया जाता है ये तुम्हें थोड़ा समझना है। एक एक सिस्टम को एक एक करके याद करोगे तो बेटर रहेगा। और ये डायग्राम बेटा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, मजबूरी है, क्योंकि यहाँ पे लिखना थोड़ा सा दिक्कत आ जाएगा, क्योंकि तुम्हारे सिलेबस में ही मेंशन है, वो लोग चाहते हैं कि आप लोग साइकिल को बनाएं, जब साइकिल बनाने के लिए बोल रहा है तो बनाना पड़ेगा, दिक्कत हो जाएगी अदरवाइज, ठीक है ना।
आगे आते हैं। अब इसी प्रोसेस को थोड़ा सा और समझ लें, एटीपी सिंथेस वाले को थोड़ा सा मैं और बताऊं, है ना, नेक्स्ट पेज से मैंने समझाया हुआ है थोड़ा सा। ये देखो क्या हो रहा है, ये पूरी साइकिल है, सिट्रिक एसिड साइकिल यहाँ मैट्रिक्स में होगी हमारे पास। फिर यहाँ से हमारे पास एनएडीएच वगैरह जो भी था वो हुआ, एनएडीएच एन इसमें जा रहा है, इलेक्ट्रॉन आगे पास होता हुआ जा रहा है, इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाते हैं, फोर्थ, फोर्थ में जाकर के ये वाटर से मिलके एच टू ओ बना देता है ये। और अंदर क्या रिलीज हुए, H plus, H plus, H plus. यहां पर जो इनर मेम्ब्रेन स्पेस होती है, बहुत सारा H plus जो होता है बढ़ जाता है, H plus का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। वो H plus वापस से इस मैट्रिक्स में आना चाहते हैं, तो वो इस एटीपी सिंथेस के थ्रू ही होकर गुजरेंगे। जब जब H plus यहां से निकलेगा तब तब एडीपी पीआई से जुड़कर, आईपी से जुड़कर एटीपी बनाएगा। तो इस तरीके से ये जो है हमारा एटीपी सिंथेस, ये लगातार एटीपी जनरेट करता रहता है। और इसीलिए है ना, यहाँ पे जो मैंने लास्ट बताया था ATP pool, citric acid cycle के बीच में एटीपी पूल लिखा हुआ था, मैंने लास्ट में बताया था करके, ठीक है। तो ढेर सारा एटीपी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर इकट्ठा हो जाता है और इसीलिए हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल भी कहते हैं। पढ़ लें हम जरा इसको, ठीक है। यही चार सिस्टम है, कॉम्प्लेक्स वन, टू, थ्री एंड फोर, जो मैंने ऊपर दिखाए हुए हैं, ठीक है ना। यहाँ पे इस तरह से दिखाया हुआ, बट ये मत बनाना, ऊपर वाला बनाना प्रॉपर। पढ़ लें अब जरा, आ जाओ। वही सब लिखा हुआ बेटा जो मैंने समझाया ना, वो ये देखो क्या कह रहा है, electron from NADH produce in the mitochondrial matrix, ठीक है, हम्म, ठीक है। Electrons from NADH produced in the mitochondrial matrix during citric acid cycles are oxidized by NADH dehydrogenase complex 1। ठीक है, NADH dehydrogenase के द्वारा ये क्या किए जा रहे हैं, इनको ऑक्सीडाइज किया जा रहा है। ऑक्सीडाइज का मतलब इनसे इलेक्ट्रॉन छीने जा रहे हैं, पता है ना, इलेक्ट्रॉन गेन करना, रिड्यूस होना, इलेक्ट्रॉन देना, ऑक्सीडाइज हो जाना। अरे भाई पता है ना, Na जब Na प्लस हो गया यानी कि इसने इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो ये क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया, ठीक है ना। तो ये उदाहरण के लिए बताया सोडियम वाला, बहुत बेसिक सा एग्जांपल है, ठीक है। अब समझो, तो जब इलेक्ट्रॉन छीन लिए इससे डिहाइड्रोजनेस ने, इसने हाइड्रोजन भी डी हाइड्रोजन निकाल के अलग कर दिया, इस कॉम्प्लेक्स के थ्रू जब निकाला तो H प्लस तो अंदर चला गया और इलेक्ट्रॉन चले गए FMN के पास। And electrons are then transfer to ubiquinone located within the inner membrane. फिर इसके थ्रू होते हुए इलेक्ट्रॉन्स कहां चले गए, यूबिक्विनोन के पास चले गए, जो कि इनर मेम्ब्रेन, ये जो ब्लू ब्लू वाला पार्ट है ये मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन के अंदर ही है, ठीक है। अब आगे क्या कह रहा है ये, Ubiquinone also receive reducing equivalent via FADH2। ये जो यूबिक्विनोन है ये FADH2 यहां से भी रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट यानी कि इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर रहे हैं वाया FADH2 कॉम्प्लेक्स 2, इस कॉम्प्लेक्स नंबर 2 से।
That is generated during oxidation of succinate in citric acid cycle, ठीक है, जो कि सिट्रिक एसिड साइकिल में बना था। ओके, द रिड्यूस्ड यूबिक्विनॉन, या इसको हम यूबिक्विनॉल भी कहते हैं, is then oxidised with the transfer of electron to cytochrome C. अब ये साइटोक्रोम यूबिक्विनॉन क्या होता है, अल्टीमेटली साइटोक्रोम सी, मतलब बीच का जो है वो हटा दिया है, पूरा स्टेप यहाँ मेंशन नहीं किया है। अल्टीमेटली इसके इलेक्ट्रॉन किसके पास चले जा रहे हैं, साइटोक्रोम सी के पास, ठीक है ना, क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स अलग हो गया, कॉम्प्लेक्स से होता हुआ ये कहाँ आ गया, साइटोक्रोम सी के पास आ गया, via cytochrome B C one complex. ये बी और सी वन कॉम्प्लेक्स से होता हुआ कहाँ आ गया, सी के पास आ गया। तो जो मैंने एक्सप्लेन किया है वो यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। ओके, कॉम्प्लेक्स थर्ड हो गया, ये बी सी वन कॉम्प्लेक्स वाला क्या हो गया, कॉम्प्लेक्स थर्ड हो गया। Cytochrome C is a small protein. Cytochrome C क्या होती है कि स्मॉल प्रोटीन होती है attach to the outer surface of the inner membrane. तो साइटोक्रोम सी को हम यहां पे देख सकते हैं, ठीक है, ये बाहर की तरफ अटैच हो रखी है, ठीक है। तो यहां पे इसलिए मैंने लिखा हुआ है cytochrome C is a small protein attach to the outer surface of the inner membrane. Inner membrane के आउटर सरफेस पर अटैच होती है and act as a mobile carrier for transfer of electron. Electrons के ट्रांसफर में कैरियर की तरह हेल्प करती है कि तुमको मैं यहां से लेकर के यहां दे दूंगी, between complex third and fourth, ठीक है। तो साइटोक्रोम सी क्या कर रहा है, थर्ड से फोर्थ, ये कॉम्प्लेक्स नंबर फोर्थ जो है यहां पर ट्रांसफर करने के लिए हेल्प कर रही है ये। Now complex number four refer to cytochrome C oxidase, इसको हम साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज कहते हैं यहाँ पे, ठीक है। Complex containing cytochrome A, A three and two copper centre. दो कॉपर सेंटर होते हैं, एक ये और एक ये, और एक साइटोक्रोम ए और साइटोक्रोम ए थ्री। पहला कॉपर सेंटर ए रिसीव करता है, दूसरा कॉपर सेंटर बी डोनेट करता है। When the electron pass from one carrier to another via complex 1 to 4 in the electron transport chain, they are coupled to ATP synthase. ये कपल्ड मतलब जुड़े हुए होते हैं किससे, एटीपी सिंथेस से। देखो जहां जहां पर H निकल रहा है तो ये मैंने अलग से यहाँ पे एटीपी सिंथेस यहाँ अलग दिखा रखा है समझाने के लिए, बट ये एटीपी सिंथेस क्या होगा, यहीं बगल में होगा। जो H प्लस निकल रहा है खटाक से एटीपी सिंथेस से होता है वो बाहर निकलेगा और एटीपी जनरेट होगा, कपल्ड जुड़े हुए, ठीक है ना। They are coupled to ATP synthase complex 5, इसको हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर 5 भी कह देते हैं। For the production of ATP from ADP and inorganic phosphate, ठीक है ना। एटीपी सिंथेस से कपल्ड होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, जो कि एटीपी सिंथेस जो होता है वो एडीपी और पीआई इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट की हेल्प से क्या बना रहे हैं, प्रोडक्शन ऑफ एटीपी कर रहे हैं। Oxidation of one molecule of NADH give rise three molecule of ATP. ये क्वेश्चन बेटा 1 मार्क्स के लिए मार्क करेंगे। While that of one molecule of FADH2 produce 2 molecule of ATP.
NADH2 का एक मॉलिक्यूल तीन एटीपी बनाता है, FADH2 एक मॉलिक्यूल दो एटीपी बनाता है। अब आगे आते हैं, यहाँ पर एक छोटा सा टॉपिक का आंसर मिलने वाला है। ऑल्दो यद्यपि द एरोबिक प्रोसेस, जो एरोबिक प्रोसेस है जिसमें ऑक्सीजन यूज होती है, of respiration take place only in the presence of oxygen. No doubt जो एरोबिक रेस्पिरेशन है वो ऑक्सीजन की मौजूदगी में होता है। The role of oxygen is limited, role of oxygen limited है to the terminal stage of the process. आखिर में जाकर के ऑक्सीजन का इस्तेमाल होता है, वो इलेक्ट्रॉन को खींचेगा। अगर ये इलेक्ट्रॉन नहीं खींचेगा तो ये फिर सिस्टम चलना बंद हो जाएगा ना, ये सिस्टम चलना जरूरी है, ठीक है। तो इसी को हम लोग कहते हैं टर्मिनल ऑक्सीडेशन। बात समझ में आई? आगे आते हैं। येट तो भी the presence of oxygen is vital. आखिरी में इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन ये नहीं होगा तो प्रोसेस ही नहीं होगी, इसीलिए ये वाइटल है, बहुत जरूरी है। Since it derive the whole process by removing hydrogen from the system, क्योंकि ये पूरी प्रोसेस को क्या कर रही है, डराइव कर रही है। डराइव कैसे कर रही है? एक तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन लिए और यहाँ पर जो H प्लस एक्स्ट्रा हो रहे हैं, मतलब उस इस H प्लस को भी तो खत्म करना है। अगर यहाँ H प्लस खत्म नहीं होंगे तो ये H प्लस यहाँ से यहाँ कैसे जाएँगे, ये वाले H प्लस यहाँ से यहाँ नहीं जाएँगे तो एटीपी नहीं बनेगी। तो ये कहीं ना कहीं जो H प्लस है उनको खत्म करती जा रही है वाटर बना बना करके, ठीक है। वाटर हमारा इस्तेमाल हो जाता है। आगे आते हैं, okay. <coughs> From the system oxygen act as the final hydrogen acceptor. Oxygen finally क्या है, इन हाइड्रोजन्स को एक्सेप्ट करती है और बाहर निकाल देती है पानी बना करके। वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा, ये भी तुम्हारा मार्क याद रखेंगे। अब oxidative phosphorylation, ये एक टॉपिक है तुम्हारा छोटा सा, छोटा सा इसका आंसर भी है। अनलाइक फोटोफॉस्फोराइलेशन, ये फोटोफॉस्फोराइलेशन कहां पाई जाती है, प्लांट्स के अंदर। कह रहा है प्लांट्स की तरह नहीं, where it is a light energy. Plants में क्या होती है, लाइट एनर्जी होती है, that is utilized for the production of proton gradient required for phosphorylation, ठीक है ना। वहाँ पर प्लांट में क्या होता है कि जैसे हम देखेंगे कि जैसे यहाँ पे H प्लस इस तरफ ज्यादा हो रहे हैं ना, तो देखो प्लस बना हुआ है, इधर माइनस बना हुआ है, तो यहाँ पर H प्लस की संख्या बढ़ रही है। प्लांट्स के अंदर लाइट की वजह से बढ़ती है, हमें उसकी तरफ नहीं जाना है। यहाँ पर H प्लस की संख्या क्यों बढ़ रही है, क्योंकि जो रिडॉक्स पोटेंशियल की वजह से इलेक्ट्रॉन अपने क्या कर रहे हैं, हायर पोटेंशियल की तरफ क्या कर रहे हैं, जिसका ई नॉट ज्यादा है, ठीक है, उसकी तरफ क्या कर रहा है, ये मूव करता हुआ जा रहा है। बात समझ में आ रही है, उसकी तरफ क्या करता हुआ जा रहा है, ये मूव करता हुआ जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, तो रिडॉक्स पोटेंशियल के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं, किसके अकॉर्डिंग मूव कर रहे हैं, रिडॉक्स पोटेंशियल के अकॉर्डिंग। तो यही लिखा हुआ है यहाँ पर कि प्रोटॉन ग्रेडियंट, ग्रेडियंट मतलब होता है अंतर, यहाँ पर जो यहाँ पर और यहाँ पर प्रोटॉन का एक डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, प्लांट के अंदर लाइट की वजह से होता है, बट ठीक है, in respiration it is the energy of oxidation reduction, यानी कि रिडॉक्स रिएक्शन, oxidation ऑक्सीडाइज हो रहे हैं, रिड्यूस हो रहे हैं, ऑक्सीडाइज हो रहे हैं, रिड्यूस हो रहे हैं। ऑक्सीडेशन रिडक्शन की जो एनर्जी होती है वो यूज होती है फॉर द सेम प्रोसेस, यानी कि ये प्रोटॉन, यहाँ प्रोटॉन ज्यादा इकट्ठा करने के लिए ऑक्सीडेशन रिडक्शन की एनर्जी को इस्तेमाल किया जाता है। It is for this reason, और इसी कारण इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, oxidative phosphorylation कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर रिडॉक्स रिएक्शन की एनर्जी का इस्तेमाल हो रहा है, लाइट का इस्तेमाल नहीं होता जैसे कि प्लांट में होता है। क्लियर है यहाँ पे हम क्यों इसको oxidative phosphorylation कहते हैं। प्लांट्स, प्लांट्स के अंदर हम लोग इसको क्या कहते हैं, फोटोफॉस्फोराइलेशन कहते हैं। अंतर समझ में आया? ये प्लांट्स की बात होगी, ये हमारे ह्यूमंस की बात होगी। ह्यूमंस के अंदर क्या कह रहे हैं, oxidative phosphorylation कह रहे हैं। बात क्लियर होगी? ठीक है, नेक्स्ट आते हैं हम लोग लास्ट में वही वाला कॉन्सेप्ट है हमारे पास। The energy release during the electron transport system is utilise in synthesising ATP with the help of ATP synthase, जो कि कॉम्प्लेक्स नंबर 5 था। जो एनर्जी रिलीज हुई है पूरे सिस्टम के दौरान, और उस एनर्जी की वजह से एक तरफ H प्लस, यहाँ पर बहुत सारे H प्लस इकट्ठे हो गए हैं, ठीक है, ये आखिरकार कहाँ इस्तेमाल होंगे, एटीपी सिंथेसिस में, with the help of ATP synthase. ATP synthase, ये जो एंजाइम है एटीपी सिंथेस, इसकी हेल्प से एनर्जी क्रिएट करेंगे एटीपी के रूप में। अब this complex consist of two major component F1 and F0। इसके पास दो कंपोनेंट है, एक है F1, ठीक है, और एक है F0। अच्छा, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया, ठीक है, ये F0 ये F1 है, ठीक है, दिस इज F0, जो इतना पार्ट रहेगा ये F0, और ये क्या कहलाएगा, F1 कहलाएगा। क्लियर हो गया, समझ में आ रहा है? देखो समझ लो, अगर समझ में आ जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, याद बाद में करना, समझना जरूरी है पहले। The F1 headpiece, F1 क्या हेडपीस है, is a peripheral membrane protein. Peripheral मतलब बाहर की तरफ निकला हुआ है, प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है, that contain the site for synthesis of ATP from ADP and inorganic phosphate. यहां पर वो जगह होती है जहां पर एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जुड़ेंगे और क्या बनाएंगे, एटीपी बनाएंगे, ठीक है, okay. F0 is an integral membrane, ये मेम्ब्रेन के आर पार रहता है, इंटीग्रल पार्ट है, मेम्ब्रेन के अंदर घुसा हुआ होता है protein complex, that forms the channel. यहां पर एक चैनल होता है, एक रास्ता होता है जिसके थ्रू H प्लस गुजरेगा, और जब ये H प्लस गुजरता है तो इसको गोल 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 घुमाता है, ठीक है। कभी देखना है इसका थ्री डी एनिमेशन, मजा आएगा। विच, uh, थ्रू विच, ठीक है, channel through which proton, through which proton, ये जो प्रोटॉन है क्रॉस द इनर मेम्ब्रेन, इस मेम्ब्रेन, ये जो इनर मेम्ब्रेन है इसको क्रॉस करते हुए, uh, इनर मेम्ब्रेन इसको क्रॉस कर लेते हैं। फॉर ईच एटीपी प्रोड्यूस, जो एक एटीपी बनता है, फोर एच प्लस पासेस, चार एच प्लस, एक दो तीन चार, चार एच प्लस जब यहां से निकलेंगे तो एक एटीपी हमारा पैदा हो जाता है, प्रोड्यूस हो जाता है, हम कह सकते हैं, ठीक है।
Through the F zero from the intermembrane space to the matrix down the electrochemical proton gradient. ठीक है, डाउन, डाउन मतलब यहां ज्यादा है यहां कम है। जब चार H plus, when four H plus passes through the F zero, इस एफ जीरो से होते हुए इस तरफ आ रहे हैं फ्रॉम द इंटरमेम्ब्रेन स्पेस, ये जो इंटरमेम्ब्रेन का जो स्पेस है इससे होता हुआ down the electrochemical proton gradient, down, down मतलब प्रोटॉन ग्रेडियंट यहां कम से, अ, ज्यादा से कम की तरफ, जब चार एच प्लस आ जाते हैं तब एक एडीपी एटीपी में कन्वर्ट हो जाता है, सिंपल। ठीक है, this is all about the electron transport chain. समझ में आ गई है बेटा तो खुश हो जाओ, याद नहीं होगी लेकिन अभी देखो याद होगी जब दो तीन चार बार इसे करोगे, और सबसे बड़ी बात लिख के प्रैक्टिस करनी है तब याद होगा। वही जो तरीका मैंने बताया एक एक करके, पहले कॉम्प्लेक्स वन याद कर लो, फिर कॉम्प्लेक्स टू याद कर लो, फिर कॉम्प्लेक्स थ्री याद कर लो, ठीक है ना। तरीका देखो बताऊं मैं क्या रहेगा, पहले कॉम्प्लेक्स वन को समझ लो, ठीक है, बीच में यूबीक्यूनॉन यू क्यू एच टू, फिर कॉम्प्लेक्स टू थ्री समझ लो, कॉम्प्लेक्स टू कॉम्प्लेक्स फोर, फिर जोड़ना है सबको, केवल कॉम्प्लेक्स वाइज याद करो, फिर सबको जोड़ दो, बस खत्म। क्लियर है? तो this is all about electron transportchain. तो यहां से हमारे पास एक पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया किस तरीके से कार्बोहाइड्रेट टूट करके आखिरकार हमको एनर्जी कैसे देता है। क्लियर है? इसके नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो बाद बाकी आप ऐप का यूज कर सकते हो, ठीक है। काफी हेल्पफुल हो रहा है बच्चों के लिए ये, आप भी इसको फायदा उठाएं इस ऐप से, ठीक है। छोटा सा पेमेंट है ग्यारह सौ रुपए का, बहुत ज्यादा बड़ा पेमेंट नहीं है, बाद बाकी मर्जी है। यूट्यूब पर तुमको लेक्चर और नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट वैसे भी अवेलेबल है। बाकी चीजों के लिए जैसे फिल इन द ब्लैंक्स है, क्वेश्चंस हैं, लाइव क्लास है, टेस्ट वगैरह है, उसके लिए आप लोग ऐप में, ऐप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। लेक्चर नोट्स आपको दोनों जगह मिल जाएंगे। क्लियर है? तो पढ़ते रहें, रिवाइज करते रहें। All the best.